Hello everybody, HSSC Result संबंधित सूचना, ज़रूरी सूचना है आप सभी के लिए। यदि आप जानना चाहते हैं किस प्रकार की ज़रूरी सूचना है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों, यदि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और आपके एग्ज़ाम में कंप्यूटर संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ढाई हज़ार क्वेश्चन एक जगह पे इकट्ठे कर दिए हैं मॉक टेस्ट के रूप में, पीडीएफ के रूप में, KTDT_ONLINE_EDUCATION_APP पर। अभी स्पेशल ऑफर चल रहा है, ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है या प्ले स्टोर पे भी आप सर्च कर सकते हैं। अभी जाइए, इस स्पेशल ऑफर का बेनिफिट आप ज़रूर उठाइए और अपने पाँच सात जो नंबर हैं उनको पक्का कर लीजिए। तो दोस्तों, बात कर रहे हैं HSSC Result के ऊपर। बहुत सारी HSSC की भर्तियां हैं जिनके रिजल्ट पेंडिंग है दोस्तों। किसी का एग्ज़ाम हो चुका है, किसी का डीवी हो चुका है, उसके बाद के जो प्रोसेस है वो बाकी हैं। ऐसी कई भर्तियां हैं, ठीक है। और आपने चीज़ें देखी हैं, आप अच्छे से जुड़े हुए हो, आपने अभी देखा भी होगा। एक मिनट में आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप ये न्यूज़पेपर में देख पा रहे होंगे, बसें चली तो बेरोजगार युवाओं का सीएम को ट्वीट, भर्ती भी खोलो। देखिए, युवाओं ने ट्वीट किया जेई की भर्ती के लिए, जेई सिविल की भर्ती के लिए, एडवर्टाइजमेंट दस स्लैश दो हज़ार उन्नीस के लिए। नतीजा क्या निकला वो सुनिए।
अब सोशल मीडिया से मुझे लेना ही पड़ेगा, चूंकि नौजवानों से जुड़ा हुआ सवाल है। अरमान पूनिया है आपके हरियाणा के ही, वो हैं और उनके कुछ और लोग हैं ट्विटर पे आए हैं। उनके एक जिज्ञासा, एक सवाल है कि हरियाणा सिविल जेई की परीक्षाएं हुई थी, उसमें करीब 4000 अभ्यर्थी बैठे थे जो अभी तक इंतजार कर रहे हैं, उनका नतीजा नहीं निकला है। इस पर अगर कुछ प्रकाश डाल सकें तो हमारे नौजवानों का भला होगा। बाकी तो ये भी चूंकि नौजवानों के रोजगार से जुड़ा हुआ सवाल है।
हाँ, अभी तीन चार परीक्षाएं हो
इसका विषय है, इनकी सारी मार्किंग वगैरह हो रही है अभी, और मुझे लगता है कि इस महीने के अंदर अंदर।
कि इस महीने के अंदर अंदर जो हमारा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है वो इस निर्णय को, इस अपने परिणाम को घोषित कर देंगे और एक महीना परिणाम घोषित करने के बाद फिर विषय आएगा अपॉइंटमेंट का। डिपार्टमेंट अपॉइंटमेंट जल्दी दे दे, लेकिन जैसे बाकी चीजें उनकी गति थोड़ा धीरे हुई है, रुकी है, ऐसे हमारी सिलेक्शन की जितनी एजेंसीज है उनकी भी गति थोड़ा धीमे हुई है, चाहे वो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हो या फिर हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन हो। फिर भी जेईस की कोई समस्या नहीं है और इनका एग्जाम हुआ तो इनका रिजल्ट बहुत जल्दी आने वाला है।
तो दोस्तों, आपने सुना कि ये ट्वीट का ही है कि मुख्यमंत्री साहब आपके ट्वीट के बारे में जिक्र कर रहे हैं और आपके ट्वीट का जो जवाब है वो दे रहे हैं कि आपका रिजल्ट इसी महीने में डिक्लेयर किया जाएगा जेई सिविल के भर्ती के लिए। लगातार दोस्तों जो क्लर्क वाले कैंडिडेट हैं वो भी इस मुहिम में जुड़े हुए हैं, हर रोज़ वो ट्वीट कर रहे हैं। अभी उन्होंने 20 तारीख को ट्वीट करने का जो 11 बजे एक साथ ट्वीट करेंगे सभी क्लर्क वाले कैंडिडेट, उन्हें उनका भी देखिए यहाँ पे उन्हें परिणाम मिलने शुरू हो गए हैं। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग जेई सिविल के परिणाम इसी महीने घोषित करेगा। क्लर्क के पदों का परिणाम आगामी जून जुलाई में घोषित होने की उम्मीद। यहाँ पे जो एचएसएससी के चेयरमैन साहब है ना, उन्होंने क्लर्क के बारे में ये स्टेटमेंट दे दी कि जून जुलाई में इनका रिजल्ट भी घोषित हो जाएगा जो क्लर्क वाले कैंडिडेट हैं, ठीक है। लेकिन लगातार जो ये कैंडिडेट है क्लर्क वाले, ये लगातार मुहिम चला रहे हैं अपनी, ठीक है, और हर रोज ट्वीट कर रहे हैं और 20 तारीख को एक बार फिर से सबसे बड़ी मुहिम लेके आ रहे हैं। 20 तारीख को 11 बजे ट्वीट करेंगे सभी बच्चे मिलके, ताकि रिजल्ट और जल्दी आ जाए, सरकार इसके बारे में सचेत रहे, ठीक है। आपने ये चीज़ भी सुनी होगी कि जो Group D की वेटिंग लिस्ट है या जो भर्तियां कैंसिल की जा रही है उनका क्या होगा। यहाँ पे जो दीपेंद्र हुड्डा है उन्होंने भी इसके बारे में आप युवाओं को सपोर्ट किया है, ठीक है। तो दोस्तों मेरा इस वीडियो में एक ही कहना है आप सभी को कि आप जब एक्शन लेते हो, आप कुछ हलचल करते हो, तो ऊपर जो बैठे हैं आपके, जिन्हें आपका रिजल्ट निकालना है, जिन्हें आपको ज्वाइनिंग देनी है, उनके कान में कुछ ना कुछ होता है। अब यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट हैं, चाहे वो क्लर्क की भर्ती से जुड़े हुए हैं, चाहे वो जेई की भर्ती से जुड़े हुए हैं, चाहे वो आईटीआई instructor की भर्ती से जुड़े हुए हैं, या फिर Group D की वेटिंग से जुड़े हुए हैं, या आप किसी और भर्ती का रिजल्ट निकलवाना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे मैं व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप बना रहा हूँ, ठीक है। इन सभी को जो कैंडिडेट ITI instructor का है वो ITI instructor को ही ज्वाइन करे, जो Group D की भर्ती वाला है वो Group D के ही ग्रुप को ज्वाइन करे, जो क्लर्क वाला है वो क्लर्क के ही ग्रुप को ज्वाइन करे, एक्स्ट्रा ग्रुप को ज्वाइन ना करें। और दोस्तों मिलजुल कर हम, हम कुछ ना कुछ करते रहेंगे, हलचल मुहिम चलाएंगे ट्वीट पर, सीएम के पास, दुष्यंत जी के पास, दीपेंद्र हुड्डा के पास, जितने भी ऊपर स्टाफ बैठा है, राजनेता बैठे हैं, जिनके हाथ में ये चीज़ें हैं, उनके पास ट्वीट करेंगे और उनके कान में, कान में कुछ ना कुछ होगा ना, तो वे आपके बारे में जिक्र करेंगे और आपके बारे में सोचेंगे और मजबूर हो जाएंगे वो आपका रिजल्ट निकालने में, आपके Group D को वेटिंग क्लियर में, आपके एग्जाम कराने को लेकर, ये सारी चीज़ें कराने में। मैं यहाँ पे ITI instructor वाले मेरे पास बहुत सारे बच्चे हैं कि आप ग्रुप बनाओ, हम भी ट्वीट करना चाहते हैं। देखिए मैं आप सभी को एक रिक्वेस्ट करता हूँ, बहुत सारी भर्तियाँ भी रद्द हो रही है, बहुत सारी भर्तियाँ रिजल्ट भी आ रहे हैं। यदि आप अपनी भर्ती को भी ऊपर रखना चाहते हैं उनके माइंड में, तो आप नीचे लिंक दिए गए हैं ग्रुप के, उन ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करते हो आपके लिमिटेड बच्चे हैं, यदि आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करोगे अनलिमिटेड बच्चे इसमें एक ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। जो कैटेगरी आपकी है उसी कैटेगरी के ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, ठीक है। मिलजुल कर आपका रिजल्ट निकालने के लिए हम कोशिश करेंगे और मुहिम चलाएंगे आपके रिजल्ट को निकलवाने के लिए, आपकी ज्वाइनिंग को दिलाने के लिए, Group D की वेटिंग क्लियर करवाने में, तो आप जुड़ सकते हैं। जब जेई सिविल वाले को फल मिल सकता है, क्लर्क वाले बच्चों को फल मिल सकता है तो जो और भर्तियां हैं उनको क्यों नहीं मिल सकता भाई? इसलिए आप ग्रुप ज्वाइन करें, मिलजुल कर देखेंगे किस भर्ती के बारे में कब ट्वीट करना है, कैसे ट्वीट करना है, एक पैसा खर्च नहीं करना आपको, ठीक है। और दोस्तों यदि आप आगे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके एग्जाम में कंप्यूटर संबंधित प्रश्न आएंगे, आप मुझे KTDT_ONLINE_EDUCATION_APP पर सपोर्ट कर सकते हैं। स्पेशल ऑफर अभी चल रहा है, ढाई हज़ार प्रश्नों का संग्रह एक जगह पर मॉक टेस्ट के रूप में, पीडीएफ के रूप में। जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट ट्राई करोगे उतना ज़्यादा आपका कॉन्फिडेंस और इंक्रीज होगा, उतना ज़्यादा चांस होगा आपका एग्जाम क्रैक होने में। ये वीडियो आपने यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।